Hello friends, welcome to my YouTube channel maths with Vivek. में आप सबों का फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे rrb ntpc सीबीटी वन के जो पूछे गए क्वेश्चन है discount के सारे टॉपिक वाइज देखेंगे, जिसमें कि 25 टाइप वाइज है और टोटल क्वेश्चन आपको 25 से 27 क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जितना क्वेश्चन बना लेते हैं, गारंटी देता हूँ कि discount से इससे बाहर क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। और इसके अलावा बहुत सारे क्वेश्चन हमने अपलोड कर दिया, प्रॉफिट लॉस का भी अपलोड है, नहीं देखे तो उसको भी देख लीजिए, ठीक है। प्रॉफिट लॉस का हो गया, उसके बाद सिंपल इंटरेस्ट का हमने अपलोड कर दिया है वीडियो, उसको भी नहीं देखने देख लीजिए। डिस्क्रिप्शन में उसका हम क्या करेंगे, प्लेलिस्ट का लिंक दे देंगे, ठीक है। उसके बाद एलसीएम एचसीएफ हो गया, एलसीएम एचसीएफ भी अपलोड कर दिए हैं। टाइप वाइज है, जिसमें जितना टाइप, किसी में चालीस है, किसी में पैंतीस है, किसी में तीस है। इसके बाद आपका एवरेज हो गया, ठीक है, एवरेज हो गया। इतना अभी तक हमने अपलोड कर दिया। इसके बाद discount का आज हम कर रहे हैं, ठीक है। धीरे धीरे सारा अपलोड हो जाएगा और हमारे साथ जुड़े रहिए। और यदि अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा discount का बेसिक देख लेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। आप देखिए discount में क्या क्या यूज होगा। सबसे पहले बड़ी बात है कि discount में क्या क्या यूज होगा। देखिए discount का जो हिंदी होता है वो आपको होता है छूट, ठीक है। क्या होता है आपको, छूट होता है। इसको हम क्या कहते हैं, बट्टा भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, बट्टा भी कहते हैं। इसमें क्या क्या यूज होगा, सबसे पहले क्या होगा यूज आपको एमआरपी जिसको कहते हैं हम, इसको हम क्या कहते हैं, अंकित मूल्य कहते हैं। ये क्या हो जाएगा आपको, क्या हो जाएगा, ये अंकित मूल्य हो जाएगा। एक यूज होगा आपको एसपी, ठीक है। एसपी मतलब पहले से आपको पता है ये क्या आपको विक्रय मूल्य है, क्या आपका ये विक्रय मूल्य है। अब देखिए इसी दोनों का बीच का जो डिस, अब यहाँ पे क्या है कि एमआरपी और, और विक्रय मूल्य में जो रिलेशन बनेगा वो देखिए क्या है कि सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपका जो हमेशा एमआरपी यहाँ पे ज़्यादा होगा एसपी से, तभी हमेशा क्या होगा आपको छूट होगा। क्या होगा, हमेशा छूट होगा। वो छूट कितना हो जाएगा हमारा, ये छूट हो जाएगा आपको एमआरपी माइनस क्या हो जाएगा आपको एसपी हो जाएगा। ये छूट क्या हो जाएगा आपको एमआरपी माइनस क्या हो जाएगा आपको एसपी हो जाएगा। यदि प्रतिशत छूट मतलब प्रतिशत discount पूछा जाए, ये कितना हो जाएगा आपको discount, ठीक है, discount हो जाएगा। discount इंटू क्या हो जाएगा आपको एक सौ हो जाएगा। discount इंटू एक सौ बटे क्या हो जाएगा आपको एमआरपी हो जाएगा, ठीक है। ये आपका प्रतिशत छूट निकल जाएगा। आप देखिए यहाँ पे थोड़ा सा और भी हम डिस्कस करेंगे, आपका छूट हो गया। अब यहाँ पे डाटा देखिए क्या होता है कि एसपी बराबर क्या होता है कि एसपी बराबर होता है आपको एमआरपी इंटू हंड्रेड माइनस डी बटे हंड्रेड। ध्यान रखिएगा हमेशा यही होगा। और आपका क्या हो जाएगा आपको एमआरपी बराबर कितना हो जाएगा एसपी गुना एक सौ, एसपी को एक सौ बटे कितना हो जाएगा आपको हंड्रेड माइनस डी हो जाएगा। और डी यहाँ पे क्या हो गया आपको प्रतिशत छूट मतलब प्रतिशत discount हो गया। इतना याद रखिएगा, हमको उम्मीद नहीं लग, हम उम्मीद करते हैं कि ये सारा क्वेश्चन आपको यहाँ से यहीं से बन जाएगा आपको। ये तो हो गया बेसिक कॉन्सेप्ट, इसको आपको पहले से भी पता होगा।
ठीक है, एसपी और एमआरपी का रिलेशन पता होगा। यदि डिस्काउंट ज़्यादा हो, ठीक है, यदि डिस्काउंट ज़्यादा हो तो आपको क्या होता है कि एसपी बराबर हो जाता है आपको एमआरपी तो होता ही है into hundred minus D one बट्टा क्या हो जाएगा आपको हंड्रेड हो जाएगा। फिर क्या हो जाएगा आपको हंड्रेड माइनस क्या हो जाएगा डी टू बट्टा क्या हो जाएगा आपको हंड्रेड हो जाएगा। फिर क्या हो जाएगा आपको हंड्रेड माइनस क्या आपका डी थ्री बट्टा कितना हो जाएगा हंड्रेड हो जाएगा, ये डॉट डॉट हो जाएगा। यदि आपको एक से अधिक छूट दिया जाए ये आपको रिलेशन यहाँ से बनेगा। अब सक्सेसिव डिस्काउंट निकालने के लिए क्या करेंगे, सक्सेसिव डिस्काउंट भी होता है आपको। सक्सेसिव डिस्काउंट, सक्सेसिव डिस्काउंट मतलब क्या, समतुल्य बट्टा, इसको क्या कहेंगे हम, समतुल्य बट्टा कहेंगे। इसको क्या कहेंगे, समतुल्य बट्टा कहेंगे। दो का यदि निकालना होगा, दो छूट का यदि समतुल्य बट्टा निकालना होगा तो क्या होता है, D one plus D two minus D one into D two बट्टा क्या हो जाएगा आपको हंड्रेड हो जाएगा। तो ये था आपको डिस्काउंट से रिलेटेड जो भी यूज होगा सारा हम इतना ही यूज करेंगे, इससे ज़्यादा हम यूज नहीं करेंगे, ठीक है। अब थोड़ा सा इसमें और देख लेते हैं रिलेशन लाभ हानि जो का जो रिलेशन होगा उसमें थोड़ा सा हम रिलेशन यहाँ पे देख लेते हैं। अब चलिए थोड़ा सा रिलेशन देखते हैं, लाभ हानि का रिलेशन क्या होगा। देखिए एसपी जो होगा हमारा, जो एसपी होगा हमारा, एसपी मतलब विक्रय मूल्य जो होगा वो दोनों तरफ होगा आपको, डिस्काउंट की तरफ भी हो जाएगा आपको प्रॉफिट और सीपी की तरफ भी हो जाएगा। यदि आपको प्रॉफिट लाभ मतलब प्रतिशत लाभ और हानि दिया होगा, यदि प्रतिशत लाभ और हानि दिया होगा यहाँ से सीपी का रिलेशन बनेगा। यदि डिस्काउंट दिया होगा, यदि डिस्काउंट का दिया होगा तो रिलेशन किससे बनेगा, हमको एमआरपी से बनेगा। देखिए एमआरपी दिया होगा, डिस्काउंट दिया होगा तो एसपी निकल जाएगा, एसपी निकलेगा, लाभ हानि दिया होगा तो सीपी निकल जाएगा, ठीक है। यदि आपका सीपी दिया है, लाभ हानि दिया है, एसपी निकल जाएगा, डिस्काउंट देगा तो क्या निकल जाएगा आपको, एमआरपी निकल जाएगा। तो ये ध्यान रखिएगा इतना रिलेशन, ये बस ये रिलेशन याद रखिएगा, सारा क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट बन जाएगा, यहीं से सारा क्वेश्चन आपको बन जाएगा, ठीक है। अब चलिए हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि एक कंपनी नगद खरीद पर पाँच प्रतिशत की छूट प्रदान करती है, अगर चिन्हित कीमत पचहत्तर हज़ार दो सौ रुपये है तो कंपनी की खरीदी गई बाइक के लिए नगद में कितना भुगतान, मतलब पाँच परसेंट की छूट दिया है जिसमें आपका पचहत्तर हज़ार दो सौ रुपये आपका क्या है उसका प्राइस है, ठीक है। अब कितना भुगतान करना पड़ेगा, तो कितना भुगतान करना पड़ेगा, क्योंकि पचहत्तर हज़ार दो सौ का क्या हो गया आपको, क्या है ये आपको प्राइस है उसका, उस पर पाँच परसेंट की छूट दिया है तो बचा कितना आपके पास, पंचानवे परसेंट बचा। इसको सॉल्व कर लीजिए, ये हो गया जीरो जीरो कर जाएगा आपको, ठीक है। इसको गुना कीजिए, ये गुना हो जाएगा आपको कितना हो जाएगा आपको इकहत्तर हो जाएगा, इकहत्तर चार सौ चालीस हो जाएगा, इकहत्तर चार सौ चालीस ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है एक वस्तु का क्रय मूल्य अंकित मूल्य का पचहत्तर प्रतिशत है, यदि पंद्रह प्रतिशत की छूट दी जाए तो लाभ या हानि प्रतिशत कितना होगा। अब देखिए क्या कहते हैं कि क्रय मूल्य अंकित मूल्य का पचहत्तर परसेंट है, ये सीपी हो गया आपको, ये क्या हो जाएगा आपको एमआरपी हो जाएगा, ठीक है। ये आपको यदि आपका सौ होगा तो ये कितना हो गया आपको यहाँ पे पचहत्तर हो गया, क्योंकि क्रय मूल्य अंकित मूल्य का पचहत्तर परसेंट है। यहाँ क्या दिया आपको पंद्रह परसेंट की छूट दिया है, छूट का रिलेशन डिस्काउंट से होगा, यहाँ पे एमआरपी से होगा। डी कितना दिया आपको पंद्रह परसेंट दिया, तो यहाँ से क्या निकाल सकते हैं हम, एसपी निकाल सकते हैं। एसपी कितना हो जाएगा आपको एक सौ गुना पचासी बटे कितना हो जाएगा हमारा एक सौ हो जाएगा, ठीक है। ये सौ सौ कट गया, एसपी कितना हो गया पचासी हो गया। अब ये बताइए तो लाभ या हानि कितना होगा, खरीदे थे पचहत्तर में, बेचे कितना में पचासी में, कितना का लाभ हुआ आपको दस का लाभ हुआ। लाभ कितना का हो गया आपको दस का लाभ हो गया। प्रतिशत लाभ पूछा कितना होगा, प्रतिशत लाभ कितना होगा दस बट्टे आपको सी पी पचहत्तर गुना कितना हो जाएगा आपको एक सौ हो जाएगा। ये हो गया पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ हो गया, तो कितना हो गया चालीस बट्टे तीन हो गया, तेरह तिया उनचालीस, एक बट्टे तीन प्रतिशत प्रतिशत हो जाएगा। मतलब आपका कितना हो जाएगा आपको सी हो जाएगा तेरह पॉइंट तीन तीन परसेंट प्रॉफिट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, यदि अंकित मूल्य पर 45 प्रतिशत की छूट के साथ बिक्री मूल्य और 30 प्रतिशत और 20 प्रतिशत के दो क्रमिक छूट के बीच का अंतर चौरासी रुपया है तो अंकित मूल्य कितना होगा। तो अब देखिए यहाँ पे क्या दिया है आपको, वस्तु का अंकित मूल्य पूछा, मतलब विक्रय मूल्य का अंतर। एक बार जब 45 परसेंट छूट देता है और दूसरा बार दो लगातार छूट देता है, तो दोनों का जो विक्रय मूल्य होगा उसका अंतर एस पी में वन और एस पी टू का जो अंतर दिया हुआ है कितना दिया आपको चौरासी दिया हुआ है। तो एस पी का अंकित मूल्य मान लेते हैं कुछ, एम आर पी यहाँ पे हम क्या मान लेते हैं एक्स मान लेते हैं, ठीक है। एक्स तो जब ज़्यादा होगा तो यहाँ पे तीन दूनी छः और पचपन, ठीक है। तो आपको सबसे ज़्यादा तो यही हो जाएगा, कितना हो जाएगा आपको एक्स का सत्तर बट्टे एक सौ हो जाएगा, गुना कितना हो जाएगा अस्सी बट्टे एक सौ हो जाएगा, माइनस तो पहले पे कितना आपको पैंतालीस परसेंट छूट दिया है तो कितना हो जाएगा आपको एक्स गुना पचपन बट्टे कितना हो जाएगा आपको एक सौ हो जाएगा, बराबर कितना हो गया आपको चौरासी हो गया, ठीक है। ये जीरो ये जीरो जीरो कट गया, ठीक है। तो अब देखिए कितना हो गया एक्स का एक छप्पन बटे एक सौ माइनस कितना हो गया आपको पचपन, एक्स बटे कितना हो गया एक सौ बराबर कितना हो गया आपको चौरासी हो गया। तो घटा देंगे कितना हो जाएगा आपको एक्स बटे कितना हो जाएगा आपको एक सौ बराबर कितना हो गया चौरासी, एक्स का मान कितना हो जाएगा आपको चौरासी हो जाएगा, मतलब चौरासी सौ रुपये आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपको ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कहता है कि एक वस्तु का अंकित मूल्य और क्रय मूल्य का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, तो आपका एमआरपी, ठीक है, एमआरपी और क्या आपको सीपी का जो रेशियो दिया हुआ कितना दिया हुआ है पाँच अनुपात तीन दिया दिया, कितना हो जाएगा आपको फाइव एक्स हो जाएगा, रेशियो को हटाएंगे कितना हो जाएगा आपको थ्री एक्स हो जाएगा। तो आगे देखिए क्या कहता है, उस वस्तु का विक्रय मूल्य छत्तीस सौ पैंतालीस रुपये है, यदि दुकानदार अंकित मूल्य पर पच्चीस प्रतिशत और दस प्रतिशत दो क्रमिक छूट देता है, इस लेन देन के द्वारा लाभ या हानि प्रतिशत कितना होगा। तो दो क्रमिक छूट दिया तो एस पी बराबर अभी आपको क्या लिखाए थे M R P into हंड्रेड माइनस डी वन बटे कितना होता है आपको hundred into hundred minus D two बटे कितना होता है आपको हंड्रेड, ये डॉट डॉट होता है आपको, ठीक है। अब यहाँ पे एम आर पी मतलब एस पी कितना दिया हुआ छत्तीस सौ पैंतालीस रुपये दिया हुआ है, ठीक है। तो एम आर पी यहाँ पे कितना आपको फाइव एक्स, ये कितना हो गया फाइव एक्स गुना, तो पच्चीस प्रतिशत की छूट देता है, तो कितना हो गया पचहत्तर बटे कितना हो गया आपको एक सौ हो गया, गुना कितना हो गया नब्बे बटे कितना हो गया आपको एक सौ हो गया। अब इसको सॉल्व करते हैं ना, ये हो गया पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस सौ के सौ हो गया, ठीक है। एक जीरो जीरो काट दीजिए इसको, ये कितना हो गया पाँच दूनी दस हो गया, ठीक है। ये आपको कटेगा है ना, ये कटेगा आपको, ये हो गया आपको नौ चौके छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, ये तीन से काटिए, तीन का तीन, तीन या तीन पचे पंद्रह हो गया। तो x का वैल्यू कितना हो गया एक सौ पैंतीस गुना आठ हो गया, ठीक है। ये कितना हो गया आठ पंचे चालीस, आठ तीन चौबीस, चार अट्ठाईस, आठ का दस अस्सी हो गया। कितना हो गया आपको दस अस्सी हो गया। ये आपका x का मान निकला, x का मान कितना निकला दस अस्सी निकला। तो यहाँ पे पूछा कि इस लेन देन के दौरान लाभ या हानि प्रतिशत कितना होगा, तो हमको क्या देखिए यहाँ पे सबसे पहले कि एसपी निकालना होगा ना, तो ये x का वैल्यू कितना आ गया आपको दस अस्सी हो गया। तो यहाँ पे सीपी कितना हो जाएगा आपको, सीपी आपका जो हो जाएगा थ्री गुना कितना हो जाएगा दस अस्सी हो जाएगा। ये गुना करेंगे कितना हो जाएगा जीरो आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस हो गया, तीन बत्तीस सौ कितना हो गया चालीस हो गया। अब देखिए बत्तीस सौ चालीस में खरीदे हैं, छत्तीस सौ पैंतालीस में बेचे हैं, तो लाभ होगा ही। लाभ कितना हो जाएगा आपको छत्तीस सौ पैंतालीस में से बत्तीस सौ चालीस को घटा दीजिए, कितना हो गया पाँच हो गया, जीरो हो गया, ये हो गया चार सौ पाँच हो गया। प्रतिशत लाभ कितना हो जाएगा आपको, हो जाएगा आपको चार सौ पाँच, अब बट्टे कितना हो जाएगा आपको बत्तीस सौ चालीस गुना कितना हो गया आपको एक सौ हो गया, ठीक है। इसको इसको काट दीजिए। अब ये कटेगा चार तीन सौ चौबीस है ना, चार तीन सात दो नौ पाँच नौ से कटेगा, ये हो गया नौ चौका छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, ये हो गया आपको नौ तीन सत्ताईस, नौ छः के चौवन, ये हो गया नौ पचे पैंतालीस, नौ चौका छत्तीस हो गया। तो ये कितना हो जाएगा आपको दो दूनी चार, पाँच दूनी दस हो गया, पच्चीस बट्टा दो मतलब साढ़े बारह परसेंट, बारह पॉइंट पाँच परसेंट इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका। एक डीलर अपने माल क्रय मूल्य से 20 प्रतिशत अधिक अंकित करता है, तो सीपी कितना हो गया आपको 100 हो गया, और एमआरपी क्या बोला कि यहाँ पे इससे 20 परसेंट अधिक अंकित करता तो 120 हो गया। वह छूट देता है 8 परसेंट का, आ, और छूट देता है और 8 प्रतिशत का लाभ कमाता है। लाभ का जो होगा यहाँ पे एसपी से रिलेशन होगा 8 परसेंट, और यहाँ से एसपी निकाल लेंगे कितना हो जाएगा हमारा 108 हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ देखिए कि छूट प्रतिशत कितना होगा। अब देखिए कि एमआरपी 120 है, एसपी कितना हो गया 108 हो गया, दोनों का बीच का गैप कितना हो गया 12, मतलब 12 रुपये का छूट हो गया। तो प्रतिशत छूट कितना हो जाएगा आपको, छूट गुना 100, छूट गुना 100, अब बटे कितना हो जाएगा आपको एमआरपी हो जाएगा। तो 120 ये कट जाएगा, बच्चे का कितना आपको 10 परसेंट, आंसर कितना हो जाएगा आपको 10 प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
छठा नंबर क्वेश्चन देखिए, जमीर 40% की ऑफ सीजन छूट के साथ एक वस्तु खरीदता है और अंकित मूल्य पर 25% छूट पर बेचता है, उसका प्रतिशत लाभ या हानि कितना होगा। ठीक है, अब चलिए यहाँ देखिए कि एमआरपी आप क्या कीजिए 100 मान लीजिए, यहाँ पे एमआरपी कितना मान लीजिए 100 मान लीजिए, यहाँ पे छूट कितना दिया आपको 25% की छूट दिया है। ठीक है, एसपी कितना हो जाएगा आपको यहाँ पे 75 हो जाएगा, कितना हो जाएगा। और पहला बार आपको यहाँ पे 40% ऑफ सीजन के साथ खरीदता है तो खरीदता है तो सीपी कितना हो जाएगा यहाँ पे 60 हो जाएगा। दोनों का बीच का गैप कितना हो गया 15 को हो गया, 15 बटे कितना हो जाएगा आपको 60 गुना कितना हो गया 100 हो गया, 15 चौके 60 हो गया, 25 चौके 100 हो गया, 25% का आपका क्या हो गया आपको लाभ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका 25% का प्रॉफिट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपको डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये कहता है एक दुकानदार को अपने माल पर क्रय मूल्य से कितना प्रतिशत अधिक अंकित करना चाहिए कि 25% छूट देने के बाद भी उसे 12% का लाभ हो। ठीक है, इसका हम दो तरीका बताते हैं आपको। पहले बेसिक देख लीजिए इसका। सीपी क्या मान लीजिए यहाँ पे आपको 100 मान लीजिए, ठीक है, तो एसपी कितना हो जाएगा आपको 112 हो जाएगा, इसलिए हो जाएगा क्योंकि 12% का लाभ हो रहा है। ठीक है, अब इस पर छूट दे रहा है, वो कितना का छूट है आपको 25% का छूट दे रहा है। यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं एमआरपी निकाल सकते हैं। तो एमआरपी कितना हो जाएगा आपको 112 गुना 100 बटे कितना हो जाएगा आपको 75 हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा पच्चीस थे पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ हो गया, ये हो गया आपको कितना हो जाएगा 448 बटे कितना हो गया 3 हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि कितना आ, एक दुकान अपने क्रय मूल्य से कितना प्रतिशत अधिक अंकित करता है। ये देखिए 100 था, ये 448 हो गया है, कितना अधिक हो गया 448 बटे तीन माइनस कितना हो गया 100 हो गया। एलसीएम कितना आएगा 3 आएगा, ये हो गया 448 माइनस तीन सौ, एक सौ अड़तालीस बटे कितना हो गया 3 हो गया। ठीक है, ये अधिक हो गया, ये आपको अधिक हो गया, इतना अधिक अंकित करता है ये एक सौ अड़तालीस बटे तीन। ठीक है, अब प्रतिशत भी कितना, चूंकि सी पी सौ है तो प्रतिशत यही हो जाएगा एक सौ अड़तालीस बटे तीन हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा आपको तीन चौके बारह, तीन चौके बारह हो गया, तीन नौ सत्ताईस, उनचास पूर्णांक एक बटे तीन प्रतिशत इसका आंसर हो जाएगा। दूसरा तरीका देखिए क्या है कि यदि ऐसा कुछ हो तो आप यदि डिस्काउंट और लाभ यहाँ नहीं दिया हो तो आप इस पर बना सकते हैं डी प्लस माइनस आर बटे हंड्रेड माइनस डी इंटू क्या हो जाएगा आपको हंड्रेड हो जाएगा। सारा क्वेश्चन आपको इसी से बन जाएगा, चाहे जो भी टाइप हो, टाइप कुछ भी हो, सिर्फ डिस्काउंट और लाभ यहाँ नहीं दिया हो। आर क्या हो गया लाभ या हानि, प्लस कब लेंगे जब लाभ होगा, हानि कब होगा जब हानि लेंगे जब माइनस होगा। ठीक है, और डिस्काउंट कितना दे रहा है यहाँ पे आपको पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस हो गया, बारह परसेंट का लाभ हो गया तो प्लस बारह बटे कितना हो जाएगा आपको अट्ठासी।
क्योंकि आपको बारह पच्चीस प्रतिशत की छूट दे रहा है ना, पच्चीस प्रतिशत की क्या दे रहा है आपको, छूट दे रहा है। तो ये कितना हो जाएगा, पचहत्तर गुना कितना हो जाएगा आपको, एक सौ हो जाएगा, ठीक है। ये ऊपर में कितना हो जाएगा, पाँच दो सात सैंतीस बटे कितना हो गया, पचहत्तर गुना कितना हो गया आपको, एक सौ हो गया। पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौक सौ गुना करेंगे एक सौ अड़तालीस बटे तीन हो गया, ठीक है। इसको फिर सॉल्व कीजिए, उनचास पूर्णांक एक बटे तीन प्रतिशत आ जाएगा। इस फॉर्मूला को याद रखिएगा, दो टॉपिक यहाँ से कवर हो जाएगा आपको, ठीक है, दो टॉपिक आपको यहाँ से बन जाएगा। अगला क्वेश्चन, एक डीलर अपने माल को लागत मूल्य से 40 प्रतिशत अधिक अंकित करता है, 20 प्रतिशत की छूट देता है, उसका लाभ कितना होगा। तो चलिए यहाँ पे सीपी आप क्या कर लीजिए, लागत मूल्य से 40 परसेंट अधिक करता है तो सीपी 100 हो गया, एमआरपी कितना हो जाएगा, तो 40 परसेंट अधिक अंकित किया 140 हो जाएगा। आप यहाँ पे 20 परसेंट की छूट देता है, तो छूट देखिए कितना हो गया आपको, 20 परसेंट का छूट दिया। यहाँ तो एसपी हम निकाल सकते हैं, तो 140 गुना अस्सी बटे कितना हो जाएगा आपको, एक सौ हो जाएगा, जीरो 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 कट गया, कितना हो गया, 112 हो गया। अब देखिए बोला लाभ कितना होगा, देखिए 100 से 112 में बेचा है तो कितना का लाभ हो गया आपको, 12 का लाभ हो गया, तो परसेंट भी कितना होगा 12 परसेंट, चूंकि सीपी कितना आपको 100 है, तो ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है, राहुल ने एक स्वेटर खरीदा, 25 प्रतिशत की छूट देने पर 200 प्रतिशत की बचत की, छूट के पहले स्वेटर की कीमत क्या थी? तो 25 परसेंट के कारण ही ना इसको दो सौ रुपये का मिला है बेनिफिट। एक परसेंट बराबर कितना हो जाएगा आपको, दो सौ बटे कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। तो हंड्रेड परसेंट बराबर कितना हो जाएगा आपको, दो सौ बटे कितना हो जाएगा, पच्चीस गुना कितना हो जाएगा आपको, एक सौ हो जाएगा। ये कितना होगा आपको, पच्चीस चौका पच्चीस परसेंट दो सौ है ना, तो पच्चीस चौका कितना हो गया, सौ हो गया, चार दूनी कितना हो गया आपको, आठ सौ रुपया। आंसर कितना हो जाएगा आपको, आठ सौ रुपया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कहाँ पे आपको, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है, यदि एक दुकानदार क्रय मूल्य पर 20 प्रतिशत अंकित अंकित मूल्य के रूप में जोड़ता है और 20 प्रतिशत की छूट देता है, उसका लाभ या प्रतिशत कितना होगा? तो सबसे पहले यहाँ पे क्या हो गया आपको, सीपी एक सौ मान लीजिए, ठीक है। एमआरपी कितना हो जाएगा हमारा, एमआरपी कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा। दोनों को ऐड किया, दोनों के क्या किया, ये ऐड किया है ना। एमआरपी कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा। छूट कितना दिया आपको यहाँ पे, छूट दिया आपको 20 प्रतिशत के, क्या किया आपको, छूट दिया। तो यहाँ पे से एसपी कितना हो जाएगा आपको, एसपी हो जाएगा आपको 120 हो जाएगा, गुना कितना होगा 80 बटा कितना हो जाएगा आपको, 100 हो जाएगा। जीरो जीरो कट गया, बारह अट्ठे कितना हो गया आपको, छियानवे हो गया। अब देखिए बेचा है छियानवे में, खरीदा था सौ में, कितना का लॉस हो गया इसको, चार का लॉस हो गया, ठीक है, चार का लॉस हो गया। तो प्रतिशत लॉस कितना हो जाएगा आपको, चार गुना एक सौ बट्टे कितने बट्टे के बट्टे छियानवे हो जाएगा, मतलब सी पी एक सौ है ना, तो एक सौ हो जाएगा, एक सौ एक सौ कट गया, क्या हो गया आपको, चार प्रतिशत का आपका क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपको, डी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि छत्तीस रुपये के विक्रय मूल्य के परिणाम स्वरूप सूची मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट मिलती है, तो सूची मूल्य पर बीस प्रतिशत के छूट के परिणाम स्वरूप किस विक्रय मूल्य का परिणाम होगा? तो आप यहाँ से क्या कीजिए कि एमआरपी को सौ मान लेते हैं, ठीक है। एमआरपी कितना हो जाएगा आपको सौ मान लेते हैं, ठीक है। पहला बार जो बेचा होगा यहाँ पे कितना बेचा आपको दस परसेंट की छूट पे बेचा है, कितना हो गया नब्बे। दूसरा बार क्या बेचा आपको बीस परसेंट की छूट पे बेचा है, एस पी टू कितना हो गया आपको अस्सी हो गया, ठीक है। अब देखिए एमआरपी जब सौ था तो कितना हो गया आपको नब्बे हो गया यहाँ पे, ठीक है, यही था ना। तो अब देखिए छत्तीस रुपये जो हुआ है ये किसके कारण हुआ है, दस परसेंट के छूट पे हुआ है। तो अब देखिए दस परसेंट के छूट वाला एस पी कितना आपको नब्बे है यहाँ पे, जब एम आर पी कितना आपको सौ है। अब देखिए जब आपका एस पी नब्बे है, ठीक है, तो ये जो छत्तीस रुपये है यहाँ उस समय में विक्रय मूल्य एक होगा तो कितना होगा छत्तीस बटे कितना हो गया नब्बे हो गया, अस्सी पे कितना होगा ये हो जाएगा आपको छत्तीस बटे नब्बे गुना कितना हो गया अस्सी हो गया, जीरो जीरो काट दीजिए, नौ चौके कितना हो गया छत्तीस हो गया, आठ चौके बत्तीस रुपया हो गया। तो विक्रय मूल्य का फाइनल परिणाम कितना हो गया बत्तीस रुपया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा आपको सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अंकित मूल्य पर 10 प्रतिशत की कमीशन काटने के बाद एक टीवी की सेट की कीमत नब्बे नब्बे रुपया है, इसका अंकित मूल्य कितना होगा? अब देखिए कि एसपी बराबर कितना होता है आपको M R P into hundred minus D बटे हंड्रेड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे नब्बे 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 क्या आपको कीमत है ना, तो नब्बे नब्बे जब कीमत होगा तो चलिए इसको बनाते हैं। आ, क्या पूछा आपको इसका अंकित मूल्य कितना होगा, ये नब्बे नब्बे हो गया, ये क्या हो गया आपको एम आर पी हो गया, ठीक है। और discount कितना आपको दस परसेंट है, कितना हो गया नब्बे बटे कितना हो गया आपको एक सौ हो गया, ठीक है। ये जीरो जीरो काट दीजिए, ये काटिए इसको यहाँ पे, ये कितना हो गया नौ का नौ, नौ का नौ जीरो, तो एम आर पी कितना हो जाएगा हमारा एक सौ एक पे डबल जीरो हो जाएगा, एक सौ एक डबल जीरो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा डी हो जाएगा। है एक आदमी ने एक पंखा खरीदा जिसकी मुद्रित कीमत दो सौ रुपया है, अगर उसे तीस प्रतिशत बीस प्रतिशत के दो कर्मी की छूट दी जाती है, पंखे के लिए कितना भुगतान करेगा? पंखे के लिए कितना भुगतान करेगा, उसका एमआरपी कितना आपको दो सौ है, मतलब एसपी होगा बेचा होगा आपको बेचना होगा और दूसरा आदमी क्या होगा खरीदा होगा, दुकानदार ने बेचा कस्टमर ने खरीदा, तो एसपी निकालना होगा। तो ये कितना हो जाएगा दो सौ गुना कितना हो जाएगा आपको सत्तर बट्टे एक सौ, और गुना कितना हो जाएगा अस्सी बट्टे एक सौ हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए इसको सॉल्व करते हैं, ये जीरो ये जीरो जीरो कट जाएगा, ये भी जीरो आपका क्या हो जाएगा कट जाएगा, ये कितना हो गया सात दूनी चौदह, चौदह अट्ठे एक सौ बारह हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपको आ, सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कहता है कि दुकानदार को 10 प्रतिशत की छूट की घोषणा के बाद 25 प्रतिशत का लाभ, पच्चीस प्रतिशत का यहाँ पे लाभ होगा। 25 प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए तीन सौ साठ रुपये के लागत मूल्य वाले वस्तु का अंकित मूल्य कितना होगा। अब देखिए तीन सौ साठ रुपये में क्या किया वो खरीदा, तो सीपी कितना हो गया आपको तीन सौ साठ हो गया। और सीपी का रिलेशन हमेशा प्रॉफिट से होता है, तो प्रॉफिट कितना हो गया आपको पच्चीस प्रतिशत। यहाँ से एसपी निकाल लेंगे कितना होगा तीन सौ साठ गुना एक सौ पच्चीस बट्टा कितना हो जाएगा एक सौ हो जाएगा, हो जाएगा पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पंचे सवा सौ, ये हो जाएगा नौ चौके छत्तीस, नौ बजे पैंतालीस, कितना हो गया चार सौ पचास हो गया। अब यह बोला कि दस परसेंट के छूट, छूट हो जाएगा दस परसेंट। अब यहाँ से क्या बोला कि अंकित मूल्य कितना होगा, तो एमआरपी यहाँ से हम निकाल सकते हैं। आपका चार सौ पचास रुपया आपका एसपी हो गया, गुना एक सौ हो गया, बटे कितना हो गया नब्बे हो गया, नौ पचे कितना हो गया पैंतालीस हो गया, फाइनली कितना हो गया पाँच सौ रुपया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपको ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कहता है कि गृह सज्जा की दुकान पर प्रत्येक वस्तु का वास्तविक लागत मूल्य से तीस प्रतिशत अधिक अंकित किया गया। मालिक प्रत्येक वस्तु का अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट प्रदान करता है। यदि एक सोफा सेट तेईस हज़ार चार सौ रुपये में बेचा जाता है, उसने कितना प्रतिशत का मतलब कितना रुपये का लाभ कमाया। तो चलिए यहाँ पे देखिए कि आप क्या कीजिए, यहाँ पे सी पी एक सौ मान लीजिए, ठीक है। सी पी कितना हो जाएगा एक सौ हो जाएगा, तीस परसेंट अधिक अंकित करता मतलब एम आर पी कितना हो जाएगा हमको यहाँ पे एक सौ तीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा एक सौ तीस हो जाएगा। अब छूट यहाँ पे मिला आपको, छूट कितना मिला आपको दस प्रतिशत की छूट मिला, तो एस पी कितना हो जाएगा हमारा एक सौ तीस गुना नब्बे बटे कितना हो जाएगा एक सौ हो जाएगा। ये जीरो जीरो कट गया, तेरह नवा कितना हो गया एक सौ सत्रह हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक सौ सत्रह हो गया, आपका एक सौ सत्रह कितना, एस पी जब एक सौ सत्रह है तो यहाँ पे सी पी कितना है आपका एक सौ है, सी पी कितना एक सौ है, तो एस पी एक होगा तो सी पी कितना हो जाएगा एक सौ बट्टा एक सौ सत्रह हो जाएगा। और एस पी आपका यहाँ पे कितना दिया हुआ तेईस हज़ार चार सौ दिया हुआ है, ये तेईस हज़ार चार सौ दिया होगा तो ये कितना हो जाएगा आपको एक सौ बट्टा एक सौ सत्रह गुना कितना हो गया तेईस हज़ार चार सौ हो जाएगा, ठीक है। अब ये कटेगा दो बार में, ये आपका कितना हो जाएगा आपको दो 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 बीस हज़ार हो गया, ठीक है। तो आपका सीपी कितना हो गया बीस हज़ार हो गया, और सेट का जो विक्रय मूल्य था तेईस हज़ार चार सौ, मतलब एसपी यहाँ पे देखिए कितना आपको तेईस हज़ार चार सौ हो गया, और सीपी यहाँ पे कितना निकल कर आया बीस हज़ार निकल कर आया, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा हमेशा लाभ ही होगा ना, लाभ कितना हो जाएगा आपको ये हो जाएगा जीरो जीरो चार, चौंतीस सौ रुपया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि एक पोशाक सामग्री दुकानदार ने प्रत्येक वस्तु पर वास्तविक लागत मूल्य से 25 प्रतिशत अधिक अंकित किया है। वह प्रत्येक वस्तु के अंकित मूल्य पर 12 प्रतिशत की छूट प्रदान करता है। यदि एक सूट की लंबाई सत्ताईस सौ पचास में बेची जाती है, दुकानदार ने कितना लाभ कमाया? तो यहाँ से आपको सेम पिछला वाला क्वेश्चन आपको सीपी कितना हो गया एक सौ हो जाएगा। यहाँ आप अंकित मूल्य मतलब एमआरपी कितना हो जाएगा यहाँ से 125 हो जाएगा, क्योंकि 25 परसेंट अधिक अंकित किया एमआरपी मतलब सीपी से।
यहाँ से discount मिला आपको कितना, आपको यहाँ पे बारह परसेंट का discount मिला है, तो एस पी यहाँ से निकाल लेंगे, ये कितना हो जाएगा आपको एक सौ पच्चीस गुना अट्ठासी बटे एक सौ हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम कैलकुलेशन करते हैं, ये हो जाएगा आपको पच्चीस पंचे सवा सौ, पच्चीस चौके सौ हो गया, ये कितना हो गया चार दूनी आठ, बाईस पंचे कितना हो गया एक सौ दस हो गया, ठीक है। अब देखिए क्या निकला ये एस पी, तो एस पी यदि आपका एक सौ दस है तो सी पी मेरा कितना है यहाँ पे एक सौ ही है, है ना। तो एस पी एक सौ दस होगा तो ये कितना हो जाएगा एक सौ बटे कितना हो जाएगा एक सौ दस हो जाएगा। यहाँ पे कितना आपको सत्ताईस सौ पचास रुपये दिया हुआ एस पी, तो कितना होगा यहाँ से सी पी, ये कितना हो जाएगा एक सौ बटा एक सौ दस गुना कितना हो जाएगा आपको सत्ताईस सौ पचास हो जाएगा। ये जीरो जीरो काट दीजिए, ठीक है। ये कितना हो गया ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह पच्चीस पचपन, ठीक है। आपका कितना हो गया पच्चीस सौ रुपये हो जाएगा। यहाँ से कितना हो जाएगा आपको पच्चीस सौ रुपये हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि एस पी यहाँ पे कितना होगा सत्ताईस सौ पचास हो गया, सी पी कितना हो गया यहाँ पे आपको पच्चीस सौ रुपया हो गया। तो खरीदे थे पच्चीस में, बेचे हैं सत्ताईस सौ पचास में, तो लाभ होगा जीरो जीरो दो मतलब पाँच, दो सौ पचास, दो सौ पचास आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। अनिल बाजार मूल्य पर बीस प्रतिशत छूट के साथ एक वस्तु खरीदता है और इसे बाजार मूल्य पर आठ परसेंट की पर बेचता है। मान के लिए एम आर पी इसका बाजार मूल्य कितना हो गया एक सौ हो गया। अब इसने क्या किया कि अनिल ने इसको खरीदा, अनिल ने खरीदा कितना के साथ बीस परसेंट छूट के साथ, तो कितना में खरीदा होगा अस्सी में खरीदा होगा। और इन्होंने क्या किया कि एक सौ मूल्य पर ही इसको आठ परसेंट छूट पर बेचा। तो इन्होंने क्या किया इसी वस्तु को बेचा आठ परसेंट की छूट पर बेचा, तो कितना में बेचा होगा बिरानवे में बेचा होगा। लाभ कितना कमाया ये बारह रुपये का लाभ कमाया, तो प्रतिशत लाभ कितना हो जाएगा ये हो जाएगा बारह बटे कितना हो जाएगा अस्सी गुना कितना हो जाएगा आपको एक सौ हो जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व कीजिए, ये हो गया जीरो जीरो को हो गया, ये हो गया आपको चार दूनी आठ हो गया, पाँच दूनी दस हो गया, चार तिया कितना हो गया बारह हो गया, पाँच तिया पंद्रह प्रतिशत का आपका क्या हो जाएगा लाभ हो जाएगा। एक दुकानदार अंकित मूल्य पर बीस प्रतिशत का छूट देता है, जोगिंदर घटे हुए मूल्य पर बीस प्रतिशत का अतिरिक्त छूट देता है। यदि सूटकेस का अंकित मूल्य बारह सौ रुपया है तो जोगिंदर व भुगतान किया क्रय मूल्य कितना होगा। मतलब आपको अंकित मूल्य कितना आपको बारह सौ रुपया है, इस पे दो छूट मिला आपको बीस परसेंट और बीस परसेंट, तो कितना हो जाएगा आपको अस्सी बटे कितना हो जाएगा एक सौ, अस्सी बटे कितना हो जाएगा आपको एक सौ हो जाएगा, ठीक है। दो छूट मिला एक वस्तु पे तो कितना में खरीदा या कितना में बेचा, दोनों एक ही बात हो जाएगा। यहाँ पे जीरो जीरो काट दीजिए, ये जीरो ये जीरो कट गया, कितना हो गया बारह गुना अठी अठी चौंसठ हो गया, ये हो गया बारह चौके अड़तालीस हो गया, हासिल चार हो गया, बारह बहत्तर चार छिहत्तर हो गया, सात सौ अड़सठ रुपया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि बिग मार्ट कार्ड से भुगतान करने पर पाँच प्रतिशत की छूट दे रहा है, दस प्रतिशत का लाभ अर्जित करने के लिए अंकित मूल लागत मूल्य से कितने प्रतिशत अधिक होगा। तो कितने प्रतिशत अधिक होगा तभी तुरंत बताए थे एक फॉर्मूला, क्या बताए थे कि डी प्लस माइनस आर बटे हंड्रेड माइनस कितना होता है आपको डी इंटू कितना हो गया आपको हंड्रेड हो गया। तो अब देखिए यहाँ पे पाँच परसेंट की छूट रहा था पाँच हो गया, दस परसेंट का लाभ हो रहा था, लाभ हो रहा था दस जोड़ दीजिए इसमें, बटे हंड्रेड माइनस डी कितना हो गया पंचानवे गुना कितना हो गया आपको एक सौ हो गया।
इसको सॉल्व कीजिए, पंद्रह बटे कितना हो गया पंचानवे गुना कितना हो गया आपको एक सौ हो गया, उन्नीस पचे पंचानवे हो गया, तीन पचे पंद्रह हो गया, तीन सौ बटे कितना हो जाएगा आपको उन्नीस हो जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे पंद्रह पूर्णांक पंद्रह बटे कितना हो जाएगा आपको उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा आपको डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक सेल्समैन एक लैपटॉप के लेबल मूल्य पर 25% प्रारंभिक छूट देने के बाद भी 20% अधिक छूट, मतलब अंकित मूल्य पर, और अंतिम बिक्री मूल्य अठारह हज़ार रुपया है, तो इस लेवल मूल्य कितना होगा, मतलब अंकित मूल्य कितना होगा, ये कितना हो जाएगा आपको अठारह हज़ार बराबर कितना हो जाएगा अंकित मूल्य एमआरपी हो गया, गुना कितना हो जाएगा आपको पचहत्तर बटे कितना हो गया आपको एक सौ, और इधर कितना हो जाएगा आपको अस्सी बटे कितना हो जाएगा आपको एक सौ हो जाएगा। इसको आप काट कूट के सॉल्व कर लेते हैं। ये हो गया पच्चीस दिया पचहत्तर, पच्चीस चौके कितना हो गया सौ हो गया, ठीक है। ये कितना हो गया बीस चौके अस्सी हो गया, बीस पंचे कितना हो गया आपको सौ हो गया, ये कितना हो गया तीन छः अठारह हो गया, ये कितना हो गया छः पंचे तीस पे ट्रिपल जीरो, तीस हज़ार आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक डीलर एक वस्तु के अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत छूट प्रदान करता है, फिर भी बीस प्रतिशत लाभ कमाता है। यदि अंकित मूल्य बारह सौ रुपया तो लाभ की लागत कितनी होगी, लागत कीमत कितनी होगी, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए क्या है कि एमआरपी आपका गिवन है, एमआरपी कितना दिया हुआ आपको बारह सौ दिया हुआ है, तो एमआरपी का जो रिलेशन होगा discount से होगा, तो discount यहाँ पे कितना दिया हुआ आपको दस परसेंट दिया हुआ, तो दस परसेंट discount हो गया। यहाँ से क्या निकाल सकते हैं, एसपी निकाल सकते हैं, कितना हो जाएगा बारह सौ गुना कितना हो गया नब्बे बट्टा एक सौ हो जाएगा, जीरो जीरो कर दिए, बारह नौ एक सौ आठ, दस सौ अस्सी क्या निकला एसपी निकला। अब यहाँ पे प्रॉफिट दे रहा है कितना बीस परसेंट का प्रॉफिट दे रहा है, यहाँ से क्या चाहिए हमको लागत मतलब सीपी चाहिए, तो सीपी कितना हो जाएगा एक हज़ार अस्सी बटे कितना हो गया आपको एक सौ बीस गुना कितना हो जाएगा एक सौ, ये बारह नंबर कितना हो गया एक सौ आठ हो गया, नौ हज़ार रुपये आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर नौ सौ है ना, नौ सौ रुपये आपका आंसर होगा, बारह नंबर एक सौ आठ, नौ बार में ही कटेगा, नौ सौ रुपये आपका इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा आपको बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि पंद्रह परसेंट बारह बारह प्रतिशत की क्रमिक दो छूट देने के बाद भी वस्तु की बिक्री मूल्य पर दस प्रतिशत का लाभ था, अंकित मूल्य का वस्तु के क्रय मूल्य का अनुपात क्या होगा, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे देखिए, तो एमआरपी यहाँ पे क्या कीजिए आप सौ मान लीजिए, जैसे ही एमआरपी सौ मान लेंगे तो यहाँ से एसपी निकाल लेंगे, कितना हो जाएगा, दो क्रमिक छूट है, तो ये कितना हो जाएगा आपको पचासी बटे कितना हो जाएगा एक सौ, और दूसरा कितना हो जाएगा आपको अट्ठासी बटे कितना होगा आपको एक सौ हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए इसको सॉल्व करेंगे, जीरो जीरो कट गया, इसको गुना करेंगे ये आएगा आपको चौहत्तर सौ अस्सी बटे कितना हो गया आपको एक सौ, तो चौहत्तर पॉइंट क्या आ जाएगा आपको आठ आ जाएगा। अब यहाँ से क्या निकालेंगे सीपी निकालेंगे, चूँकि दस परसेंट का लाभ हुआ है, तो कितना हो जाएगा आपको चौहत्तर पॉइंट आठ बटे कितना हो गया एक सौ दस गुना कितना हो गया आपको एक सौ हो गया, नीचे कितना हो जाएगा आपको दस हो जाएगा, ठीक है।
ये जीरो जीरो काट दीजिए, जीरो कट गया, ये कितना हो गया आपको ग्यारह छः छियासठ ग्यारह अठासी, सी पी कितना हो गया अड़सठ हो गया। तो आपको यहाँ पे क्या पूछा आपको आ, अंकित मूल्य का, अंकित मूल्य का एमआरपी, ठीक है, एमआरपी का रेशियो सीपी से पूछा है, ये कितना हो जाएगा एक सौ अनुपात कितना हो गया अड़सठ हो गया, आ, ये हो जाएगा पच्चीस चौक सौ, सत्रह चौक अड़सठ, पच्चीस अनुपात कितना हो जाएगा आपको सत्रह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक डीलर अपने माल के क्रय मूल्य से दस प्रतिशत अधिक अंकित करता है, दस प्रतिशत की छूट देता है, उसकी हानि का प्रतिशत लाभ कितना होगा। अब देखिए आप इसको दो तरीका से बना सकते हैं, आप R one plus R two minus R one R two बटा हंड्रेड पे भी बना सकते हैं। दस परसेंट अधिक अंकित करता है मतलब प्लस दस हो गया, दस परसेंट की छूट दिया मतलब माइनस दस हो गया, प्लस माइनस गुना करेंगे कितना होगा दस गुना दस बटे कितना हो जाएगा आपको एक सौ हो जाएगा, ठीक है। ये जीरो जीरो कट दिए, ये जीरो जीरो कट गया, ठीक है, ये जीरो जीरो भी कट जाएगा आपका, बचेगा कितना माइनस वन, माइनस वन का मतलब क्या हो रहा है एक प्रतिशत का आपको लॉस शो करेगा, यदि पॉजिटिव आएगा तो क्या होगा प्रॉफिट हो जाएगा, एक परसेंट का लॉस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, रामू ने लेबल की गई कीमत पर 25 प्रतिशत की छूट के काटने के बाद कम कीमत पर पंद्रह प्रतिशत अतिरिक्त छूट के साथ एक टीवी सेट खरीदा। यदि अंकित मूल्य बारह हज़ार रुपया था तो उसने किस कीमत पर टीवी सेट खरीदा? ये कितना हो गया आपको बारह हज़ार हो गया आपको अंकित मूल्य। इस पर दो क्रमिक छूट है आपको एक पच्चीस परसेंट मतलब कितना होगा पचहत्तर बटा एक सौ, और दूसरा क्या है आपको पचासी बटा कितना हो जाएगा आपको एक सौ हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा आपको जीरो जीरो काट दीजिए इसको, आ, उसके बाद सत्रह पचास पचासी हो गया, बीस पचास कितना हो गया सौ हो गया, आ, ये बीस छः का कितना हो गया आपको बीस सात सौ हो गया, ठीक है। तो ये कितना हो गया आपको सत्रह छः का एक सौ दो, एक सौ दो गुना कितना हो गया पचहत्तर हो गया, ये कितना हो जाएगा आपको छिहत्तर सौ, कितना हो जाएगा छिहत्तर सौ पचास। आंसर कितना हो गया छिहत्तर सौ पचास का आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कहता है एक वस्तु का क्रय मूल्य अंकित मूल्य का चौंसठ परसेंट है, बारह प्रतिशत के छूट देने के बाद प्रतिशत लाभ की गणना करें। एक वस्तु का क्रय मूल्य अंकित मूल्य का है ना, क्रय मूल्य जो है अंकित मूल्य का कितना आपको चौंसठ परसेंट है, एक सौ ये कितना हो जाएगा आपको चौंसठ हो जाएगा, बारह प्रतिशत के छूट देता है तो छूट देता है तो किससे रिलेशन होगा आपको एमआरपी से होगा, बारह परसेंट के छूट देता है तो यहाँ से एसपी निकालेंगे कितना हो जाएगा आपको अट्ठासी हो जाएगा। जब अट्ठासी हो जाएगा तो चौंसठ से कितना हो गया अट्ठासी गया तो लाभ हो जाएगा, लाभ कितना का हो जाएगा आपको आठ में से चार गया कितना हो गया चार हो गया, आठ में से छः गया कितना हो गया दो हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। प्रतिशत लाभ कितना होगा चौबीस बटे कितना हो गया चौंसठ गुना कितना हो गया एक सौ हो गया, ये कितना हो गया अठी अठी चौंसठ हो गया, आठ तीन चौबीस हो गया, दो चौका आठ हो गया, पच्चीस चौका सौ हो गया, पचहत्तर बटे दो मतलब सैंतीस पॉइंट पाँच प्रतिशत आपका क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा।
अब 26 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, इसको क्या करना कि आपको इसका आंसर कमेंट में बताना है, आंसर कितना होगा। एक वस्तु को अंकित मूल्य के नब्बे प्रतिशत बेचने पर सात प्रतिशत की हानि होती है। यदि वस्तु को अंकित मूल्य पर बेचा जाता है तो प्रतिशत लाभ कितना होगा दोस्तों, इसका आंसर आपको क्या करना है, आपको कमेंट में बताना है। और यदि चैनल नए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल आइकन उसको भी क्लिक कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ। Thanks for watching.